हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे International Conveyors Ltd से रिलेटेड। इससे रिलेटेड हमने यहाँ पर पहले कभी बात नहीं करी है, ओके। बट अगर मैं बात करूँ ये शेयर को मैं काफ़ी टाइम से, लगभग तीन चार पाँच महीने हो चुके हैं ट्रैक कर रहा हूँ और शेयर काफ़ी अच्छा नज़र आता है। और शेयर अगर हम बात करें तो देखिए एक छोटा सा शेयर है, 545 करोड़ रुपए की कंपनी है, माइक्रो कैप शेयर ये है, ठीक है। जब माइक्रो कैप की मैं बात करूं तो एक चीज को याद रखिएगा, जब शेयर भागेगा तो ऑब्वियस सी बात है अच्छे खासे रिटर्न बनते हुए नजर आएंगे, बट अगर गिरा तो आपके रिटर्न छिनते हुए भी नजर आएंगे। इस चीज को यहाँ पर आपको समझना होगा और उस हिसाब से आपको काम करना होगा। तो छोटी कंपनी है, हमारे चैनल का नाम भी I am small cap investor है, तो ऐसे ही शेयर आपके लिए लाते रहते हैं, तो इसलिए लाइक कमेंट शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाइक, बाइंग सेलिंग की हम रिकमेंडेशन देते नहीं है, सिंपल एजुकेशनल पर्पज से ये वीडियो बनाई जा रही है और सारी वीडियोज एजुकेशनल पर्पज से ही बनाई जाती है। चीज़ों को सीख सकते हैं, चीज़ों को सीखने का तरीका वीडियोज है ही है, प्लस में अगर किसी को सीखना है और आ, बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली यहाँ पर अगर हम बात करें स्टॉक मार्केट में काम करना चाहता है, एग्रेसिवली इन द सेंस कि यहाँ पर बारीकियां सीखना चाहता है, बहुत अच्छे तरीके से सीखना चाहता है, तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों को नोट कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस यहाँ पर एक कोर्स डिजाइन किया गया आपके लिए, जहाँ पर बारीकियां सिखाई जाती है, क्यों, क्या, कैसे, किस लिए, मतलब कौन सा शेयर खरीदना है, क्यों खरीदना है, किस लिए खरीदना है और कब खरीदना है, कब बेचना है, वो सब चीज़ हम यहाँ पर बताते हुए नजर आते हैं। बेसिक्स टू एडवांस कोर्स है, फंडामेंटल रिसर्च सब चीज़ से रिलेटेड बातें करते हैं। बीस हजार रुपये का कोर्स है, एक बार कोर्स करिए, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सिंपली उसके बाद थोड़ा सा एक्सपीरियंस जरूर लगेगा, आपकी नैया निकल जाएगी। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है और स्ट्रेटेजी जो हम यूज करते हैं स्टॉक मार्केट में वो ऑनलाइन नोट्स, मतलब पूरा ज्ञान मैं आपको देता हुआ नजर आऊंगा। WhatsApp group है, ओके, बारह सौ रुपये पर मंथ देके आप WhatsApp group में ऐड हो सकते हो और साथ में हमारे साथ काम करना चाहते हो। पोर्टफोलियो बड़ा है, चार लाख, पांच लाख, पचास लाख, एक करोड़, तो यहाँ पर साथ में काम कर सकते हो। इन नंबरों पे कॉन्टेक्ट करो, मिलके एक बार बात करके देखिए, बात करने में कुछ नहीं जाता, बट अगर काम करोगे तो शायद कहीं ना कहीं मैं आपका फायदा करा सकूं। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। International Conveyors की बात करें तो अगेन मैं इस देखिए छोटी कंपनी है, जब छोटी कंपनी की बात करता हूं तो आपको पता होगा कि जब छोटी कंपनी की बात कर रहे हैं, जब भागेगा तो अच्छा खासा भागेगा, जब गिरेगा तो वही रिटर्न आपसे छीन भी लिए जाएंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये कंपनी किस तरीके से काम कर रही है, बट स्टिल आप देखोगे ओवरऑल परफॉर्मेंस तो ओवरऑल परफॉर्मेंस कंपनी का अच्छा यहाँ पर दिखाई देता है, हमेशा ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर और चीजों को यहाँ पर देखा जाए तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कंपनी क्या करती है। कंपनी 1973 में इनकॉर्पोरेट हुई थी, International Conveyors Ltd आईसीएल के नाम से जानी जाती है। और यहाँ पर ये जो कंपनी है सॉलिड वोवन पीवीसी कवर्ड ये कन्वेयर्स बेल्ट्स बनाती हुई नजर आती है। These belts are fire retardant as well as anti static And are mainly use in the underground mines for transportation of minerals such as coal, potash. जो माइनिंग होती है ना, ठीक है, और माइनिंग में जो आ, उन चीजों को निकाला जाता है, कोल, पोटाश और अलग अलग चीजें, ठीक है, उनको जो निकालने के लिए जो माइंस में से आ, जो बेल्ट का यूज किया जाता है वो ये कंपनी बनाती हुई नजर आती है। और आप देख रहे हैं कि किस तरीके से माइंस के स्टॉक चल रहे हैं, किस तरीके से कोल के स्टॉक चलते हुए नजर आ रहे हैं, किस तरीके से यहाँ पर जितने भी अलग अलग ऐसे स्टॉक जो कि जिन्हें पूछा नहीं करते थे, ओके, कोल माइन, ये स्टॉक्स यहाँ पर काम करते हुए नजर आ रहे हैं। और ये ही एक स्टॉक है जो उससे रिलेटेड ही है, ठीक है, कहीं ना कहीं उसी उन्हीं कंपनीज को अपने प्रोडक्ट्स यहाँ पर देता हुआ नजर आता है। तो आप इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड क्या कर सकते हो, इसकी तरफ ध्यान दे सकते हो, ठीक है। यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं और एक बार बात कर लेते हैं, यहाँ पर आपको पता चलेगा कंपनी यहाँ पर आ, क्या करती हुई नजर आ रही है, ठीक है, पूरा एक आइडिया आपका लगता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर देखिए इंटरनेशनल, यहाँ पर इनके प्रोडक्ट्स आप देखना चाहते हैं तो इनके प्रोडक्ट्स देख लीजिए। बिजनेस मॉडल आई थिंक आप समझ गए होंगे, ठीक है ना, इनके जो प्रोडक्ट्स है कहाँ पर यूज होते हैं वो भी आप समझ गए होंगे, ठीक है। PVC compound customise cover thickness and its solid woven carcass making the belt ideal for the conveying coals, potash, यहाँ पर phosphate, fertilizer, clay, okay, gypsum and salt, and it also suited for the use of timber industry. जो टिम्बर इंडस्ट्रीज होती है उसमें भी इनके प्रोडक्ट्स यहाँ पर यूज होते हुए नजर आते हैं। जाके एक बार इनकी वीडियोस को देख लीजिए, आपको पूरा का पूरा यहाँ पर एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा कि कंपनी एग्जैक्टली कर क्या रही है, कंपनी के यहाँ पर प्रोडक्ट्स क्या है, कंपनी यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर अपने आप को प्रमोट कर रही है और काम करना चाहती है, वो पूरा का पूरा आइडिया आपको यहाँ पर नजर आता हुआ दिखाई दे जाएगा। तो एक बार जाके देखिए तो आपको समझ में आएगा। बात करते हैं यहाँ पर आ, कुछ और चीजों से रिलेटेड। तो पी की बात करें पंद्रह का पी है, इंडस्ट्री का पी थर्टी सिक्स का है, तो कहीं ना कहीं आपको क्या है सस्ता नजर आएगा। आर ओ सी आर ओ ई हम देखते नहीं है, ठीक है ना, R O C R O E long term के लिए है और हमारा लॉन्ग टर्म का विजन नहीं है। डेट की बात करें तीस परसेंट का यहाँ पर डेट भी है, तो ना के बराबर डेट है, ओके, कम डेट है। प्लेजिंग की बात करें कोई प्लेजिंग नहीं है। नाइन्टी थ्री का इसने आज के दिन आ, आज के दिन नहीं बट कुछ दिन पहले यहाँ पर इसने हाई लगाया था और अभी 82 पे चल रहा है। इंट्रिंसिक वैल्यू के आसपास यहाँ पर शेयर चलता हुआ नजर आ रहा है। डिविडेंड भी देती है, फेस वैल्यू वन की है, तो मतलब क्या है शेयर अच्छा खासा यहाँ पर नजर आता है। और भी चीज यहाँ पर पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ देख सकते हैं ट्रेडिंग गुड्स से यहाँ पर लगभग फोर परसेंट इनका बिजनेस सेगमेंट है, ठीक है। यहाँ पर पीवीसी कवर जो इनके ये बेल्ट वगैरह underground mines and transportation of the minerals such as जो ये काम करते हुए नजर आते हैं, उनमें इनका कन्वेयर्स बेल्ट में लगभग 95 परसेंट का, विंड एनर्जी से रिलेटेड वन परसेंट का, एक्सपोर्ट करते हैं मोस्टली इनका प्रोडक्ट एक्सपोर्ट होते हैं एटी फाइव परसेंट यहाँ पर जो रेवेन्यू आता है एक्सपोर्ट से आता है, डोमेस्टिक में केवल 15%, अच्छी बात है। की कस्टमर की बात करें तो जैसे मैंने बात करी है कोल इंडिया किस तरीके से चल रही है, Tata steel, Shree cements, while international client की बात करें रोजबर्ड, ओके, बेलटेक, मोसा, यहाँ पर मोसैक, न्यूट्री, यहाँ पर न्यूट्रियन एटसेट्रा। तो यहाँ पर आप देखना चाहते हो ना तो एक बार यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए तो आपको पता चल जाएगी। लॉन्ग टर्म इनके कॉन्टैक्ट्स कंपनी के साथ बने रहते हैं। हाई एनर्जी यहाँ पर ये बैरियर्स के रिलेटेड भी कंपनी काम कर रही है। तो ओवरऑल कंपनी की बात करें अच्छा खासा यहाँ पर दिखाई देता है। अब बात करते हैं कुछ और चीज़ों से रिलेटेड, तो नीचे आते हैं थोड़ा सा और यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ देखोगे कंपनी की जो सेल्स है एज सच एज फ्लैट ही दिखाई दी है, ऐसा कुछ यहाँ पर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होता हुआ नहीं नजर आया है। इस चीज को भी हमें ध्यान में रखना है कंपनी के। बट यहाँ पर आप देखोगे कंपनी के एक्सपेंसेस भी उसी तरीके से यहाँ पर कम होते हुए नजर आए हैं। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखोगे तो 6 करोड़ के आसपास का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। ओके, नॉर्मल ही यहाँ पर दिखाई देता है। एज सच यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ है कि एक्स्ट्राऑर्डिनरी रेवेन्यू आ गए, एक्स्ट्राऑर्डिनरी ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ गए है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर 14 करोड़ का हाईएस्ट एवर पिछले 12 क्वार्टर का नेट प्रॉफिट दिखाई दिया है। It is just because of other income, तो इस चीज को हमें भूलना नहीं है। ईपीएस इस वजह से यहाँ पर बढ़ा है। और यहाँ पर देखोगे कंपनी का परफॉर्मेंस ईयरली बेसिस पे भी एज सच ही दिखाई दिया है। बट जो कंपनी यहाँ पर कुछ साल पहले 18-19 में घाटा दिखा रही थी वो अभी प्रॉफिट दिखा रही है, ये एक पॉजिटिव चीज है। और जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि इस चीज को अभी मत देखिए, अभी चीजों को देखिए कि कंपनी क्या काम कर रही है, किस इंडस्ट्री के लिए काम कर रही है, क्या वो इंडस्ट्री काम करती हुई नजर आ रही है कि नहीं आ रही है। ये चीजें देखोगे तो शायद फायदा होता हुआ नजर आएगा। और इसी बेस पे मैं यहाँ पर इस शेयर को आपके लिए प्रेजेंट करता हुआ नजर आया हूँ। एस मुझे पता है यहाँ पर फंडामेंटल एज सच कुछ नहीं नजर, अच्छे नहीं नजर आते, बट ठीक है। यहाँ पर आप देखिए कंपनी ने मार्च दो हज़ार, यहाँ पर बाईबैक ऑफ शेयर्स यहाँ पर 2023 में शायद दो तीन दो हज़ार बाईस में बाईबैक किया है, 2023 में बाईबैक किया है, तो अच्छे खासे बाईबैक कर चुका है। 2023 में 75 रुपीस के हिसाब से बाईबैक किया था, 29 करोड़ रुपए का बाईबैक था। तो कंपनी जब बाईबैक कर रही है, अपने शेयर को खुल ले रही है, और ऐसी छोटी कंपनी 500 करोड़ की, तो कुछ बात तो होगी। बोनस भी दे रही है, स्प्लिट भी दे रही है, ये सारी की सारी क्या है, अच्छी चीजें हैं। 209 करोड़ का रिजर्व्स है। बोरोइंग की बात करें 65 करोड़ की बोरोइंग है, एक सौ सत्तावन करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। कैश की बात करें तो कंपनी का 11 करोड़ का कैश भी है, पॉजिटिव कैश फ्लो है। एज वेल एज यहाँ पर देखें तो PROMOTERS की हिस्सेदारी लगातार बढ़ी है, जहां पर सितंबर 2020 में 49% के PROMOTERS थे, अभी PROMOTERS 70% के, 71% के ही शेयर यहाँ पर मानो कि PROMOTERS ने लेके रख रखे, एफ आई ना के बराबर है, ऐसी छोटी कंपनी में होते नहीं है। इन्होंने यहाँ पर बेचा है, PROMOTERS ने यहाँ पर खरीदा है, ठीक है ना। यहाँ पर देख सकते हो PROMOTERS अपनी हिस्सेदारी लगातार अच्छे तरीके से यहाँ पर बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। ये पॉजिटिव चीजें यहाँ पर है। तो PROMOTERS ने इस क्वार्टर में भी आप देखोगे ना तो लगभग 3% की हिस्सेदारी, 2.5% 3% की हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाई है। पब्लिक की हिस्सेदारी कम हो रही है, और पब्लिक की हिस्सेदारी कम होना मैं हमेशा बताता हूँ कि अच्छी चीजें मानी जाती है। और यहाँ पर आप देखोगे ना माधुरी मधुसूदन केला, ये जो कि बहुत बड़े इन्वेस्टर और अच्छे इन्वेस्टर भी माने जाते हैं, इन्होंने भी, इनके पास भी पोजीशन थी, अभी यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर बेच दिया है, बट इस चीज को यहाँ पर साइड लगाते हैं, बट अभी भी शेयर यहाँ पर अच्छा बना हुआ है। यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर PROMOTERS ने मार्च में कुछ शेयर यहाँ पर बेचे हैं और बाई बैक में कुछ शेयर यहाँ पर उसके बाद खरीदे भी है। बल यहाँ पर आप देख सकते हो बाइंग सेलिंग चलती रहती है, वो आपको यहाँ पर देखना चाहिए। और यहाँ पर देखिए IGEI जो यहाँ पर है IGE, इसने बहत्तर रुपए के हिसाब से भी और फिफ्टी सेवन रुपीज के हिसाब से भी अच्छी खासी क्वांटिटी, ठीक है ना, यहाँ पर लेके रख रखी है। इस चीज को भी आपको यहाँ पर भूलना नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड, चार्ट क्या कह रहा है, तो ओवरऑल फंडामेंटल की बात करें तो मिक्स यहाँ पर फंडामेंटल दिखाई देंगे, बट जिस तरीके से कंपनी काम कर रही है उसे भी हमें यहाँ पर सोचना होगा, देखना होगा, उसके हिसाब से आपको यहाँ पर काम करना होगा। अब बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड, उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है, यानी अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीजों को सीखना है और सीखने का तरीका कोर्स है, नंबरों को नोट कर लीजिए, आपको चीजें अपने आप समझ में आएगी। बात करते हैं आगे, तो आगे आप देख सकते हैं कंपनी लगभग दो साल से, ठीक है ना, दो साल से एक कंसोलिडेशन फेज में यहाँ पर चल रही है। ऊपर यहाँ पर नीचे की बात करें तो 48 रुपीस का लेवल, तो एक रेंज में चल रही है, इसे हम स्टेज वन भी कहेंगे। और आज और कल और कुछ दिनों से ये ट्राई कर रही है यहाँ पर इसे बार बार ब्रेक करने की। आज भी लगभग हाईएस्ट एवर वॉल्यूम के साथ, ठीक है, लगभग तीन, आ, लगभग तैतीस या चौंतीस लाख शेयर मान के चलिए, इतने शेयर यहाँ पर ट्रेड होते हुए नजर आए हैं, जो कि एक पॉजिटिव बात है। मार्केट में आज थोड़ा सा क्या था, जस्ट बिकॉज ऑफ एक्सपायरी और just because of Israel tension की वजह से चीजें थोड़ा सा मार्केट नीचे आती हुई दिखाई दी, इस वजह से ये शेयर भी थोड़ा सा नीचे आया। बट आप देखोगे ना, ये शेयर में मुझे पॉजिटिविटी दिखाई देती है। थोड़ा सा अगर ये गिरा, एक छोटा सा आप चाहो तो स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो। कितने रुपए का, लगभग लगभग यहाँ पर पांच रुपए की आप रिस्क लीजिए, ठीक है, सेवेंटी सेवन रुपीज का स्टॉप लॉस लगाइए। नीचे आता है तो बेच दीजिएगा, बट अगर ऊपर अगर ये चलना शुरू करता है, जो कि मुझे लग रहा है कि निकलने की कोशिश कर रहा है, अगर ये ऐसा करता है, ठीक है, तो यहाँ पर एक पैटर्न बन रहा है जिसे हम यहाँ पर शोल्डर, हेड एंड शोल्डर, तो ये complex reverse head and shoulder pattern बन रहा है, जिसके टारगेट की बात करूं तो इसके टारगेट आ रहे हैं एक सौ इक्कीस और एक सौ बाईस रुपए। तो एक सौ बाईस रुपए का मतलब क्या है, लगभग लगभग अस्सी रुपए से एक सौ बाईस, तो आपके फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक के रिटर्न यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर देखिए लगभग फिफ्टी फोर्टी सिक्स परसेंट के रिटर्न यहाँ पर बन गए, और वो भी कुछ टाइम में। सीधे ऐसी चीजें जब भागती है ना तो आपको कुछ दिनों में यहाँ पर रिटर्न दे देती है, इस चीज को आपको भूलना नहीं है। प्लस में यहाँ पर आपने देख, आप देख ही रहे हैं PROMOTERS बाइंग कर रहे हैं, तो ये भी कुछ पॉजिटिव चीजें हैं।
तो ये सारी की सारी चीज़ें जब आप एनालाइज करेंगे, एक दूसरे से डॉट्स यहाँ पर कनेक्ट करेंगे तो आपको चीज़ें समझ में आएगी। बाकी पहले टारगेट की बात करें तो पहला टारगेट 92 के हिसाब से है, दूसरे टारगेट की बात करें 99 है और 99 से निकला तो सीधे 122 और 120 के आसपास के टारगेट होंगे। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, इसी को रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कहते हैं। मुझे चीज़ें अच्छी नजर आती है, बाइंग और चीज़ें अच्छी लगे तो लाइक COMMENT SHARE, चैनल को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट करिएगा। मुझे ल-, मुझे पता है टाइम ज़्यादा लिया है, बट स्टिल चीज़ों को सिखाना था, बताना था, वो मैं आपको बता चुका हूँ। बाकी इन नंबरों पे नोट करिए, यहाँ पर आपको चीज़ें समझ में आएगी। So thank you so much, God bless.